नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajeevsaini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पर import export नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आज आपके लिए लेके आए हैं, how to start your own business in Saudi Arabia. यानी saudi arabia में अगर आप अपना बिजनेस स्टार्टअप करने का सोच रहे हैं एज इंडियन, तो आपको क्या एडिशनल बेनिफिट मिल जाते हैं, आप business opportunity क्या आप वहाँ पर एक्सप्लोर कर सकते हैं अगर आप इंडिया से एक्सप्लोर कर रहे हैं saudi arabia में। टेक्निकल रिसर्च क्या बोलता है, Aglobalexport का टेक्निकल रिसर्च क्या बोलता है saudi arabia के बारे में, टाइप ऑफ लीगल एंटिटी कौन कौन सी कौन कौन सी टाइप की वहाँ पे कंपनी नॉर्मली होती है, और बिजनेस वीजा लेना कितना आसान है saudi arabia का एज इंडियन। तो ये सब क्वेश्चंस का आंसर लेके छोटी सी वीडियो में बने रहे हमारे साथ। सबसे पहले हमारा पॉइंट है बेनिफिट्स। अगर आप बेनिफिट्स की बात करें कि आपको क्या क्या एडिशनल बेनिफिट मिल जाते हैं as Indian to setup your company in Saudi Arabia, तो बेसिकली वहां पर मैनी गुड्स एंड सर्विसेज जो है एग्जेम्प्टेड किए हैं फ्रॉम द वैट, तो एक बहुत अच्छा बेनिफिट आपको देखने को मिल जाता है। और कॉर्पोरेट टैक्स भी बहुत ज़्यादा नहीं रखा गया, only 15% is the corporate tax. तो ये जो लोग टैक्स देते हैं उन लोगों को, ये जो बिजनेसमैन है उन लोगों को इसकी भाषा जरूर समझ में आती है कि कॉर्पोरेट टैक्स का क्या मीनिंग होता है, कितना कितना पैसा देना पड़ता है। तो बेसिकली 15% ही ओनली द कॉर्पोरेट टैक्स लगता है यहाँ पे। और सपोर्टिव गवर्नमेंट है फॉर द फॉरनर, यानी एफडीआई वहाँ पे ज़्यादा चाहते चाहते हैं कि मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ज़्यादा आए, तो वहाँ की जो किंगडम है, जो वहाँ के किंग है, जो शेख साहब हैं, तो बेसिकली वो भी चाहते हैं कि किंगडम में ज़्यादा से ज़्यादा लोग फॉरनर्स आएँ जो कि यहाँ पे इन्वेस्ट करें। ईजी डूइंग ऑफ बिजनेस वहाँ पे रखा, गवर्नमेंट सपोर्ट ही तो है ही है। इकोनॉमी इकोनॉमी जो है continuous growing economy, stable economy आपको देखने को मिल रही है। सेफ्टी एक अच्छी देखने को मिलती है, सिक्योरिटी देखने को मिलती है और एक स्टैंडर्ड लाइफ आपको वहाँ पे देखने को मिलती है। और वहाँ की जो किंगडम है उन्होंने बेसिकली 50 बिलियन, बिलियन की बात हो रही है, 50 बिलियन दिरहाम, 50 बिलियन दिरहाम का उन्होंने पैकेज रखा है for the innovation and ideas. तो अगर जैसे जो कि लगभग होता है एक लाख रुपीस, एक लाख करोड़ रुपीस, एक लाख यानी one lakh one point zero eight seven lakh Indian crore Indian rupees. तो बेसिकली 1 लाख इंडियन करोड़ रुपीस, यानी हिंदी अगर मैं अपनी ही इसमें लैंग्वेज में बात करूँ, अपने रुपीस में बात करूँ, तो one lakh, one lakh crore, one lakh crore rupees, one lakh crore rupees का उन्होंने पैकेज रखा है फॉर द इनोवेशन। अगर आपके पास में कोई आइडिया है, just implement it in Saudi Arabia and you will get the good result. आपको गुड, गुड रिजल्ट वहाँ पे देखने को मिलेगा। डेवलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर आपको मिलता है और वहाँ की गवर्नमेंट सोचते हैं कि उसको और इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे इंप्रूव करें, वो आगे हम business opportunity में भी बात करेंगे। तो बेसिकली डेवलप इंफ्रास्ट्रक्चर मिल जाता है आपको, ट्रांसपोर्टेशन अच्छी मिल जाती है, जिससे कि आपका जो प्रोडक्ट कॉस्ट है वो बहुत काफ़ी अच्छी देखने को कम कम देखने को मिलती है। अगर मैं बात करूँ business opportunity की, वो कौन कौन सी business opportunity जो कि आप डायरेक्टली एक्सप्लोर कर सकते हैं saudi arabia में एज इंडियन, तो बेसिकली उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है कंस्ट्रक्शन बिजनेस। यानी वहाँ की गवर्नमेंट जो शेख साहब है वो ज़्यादा से ज़्यादा चाहते हैं कि अपने फर्दर इंप्रूव करें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को, जो कि उन्होंने ऑलरेडी ऑलरेडी काफ़ी किया हुआ भी है। तो बेसिकली कंस्ट्रक्शन का अगर आपको एक्सपीरियंस है या फिर आप लेबर सप्लाई कर सकते हैं या मैन पावर सप्लाई कर सकते हैं, तो वो भी कंस्ट्रक्शन का खुद भी काम कर सकते हैं अगर आपका एक्सपीरियंस है, या फिर उसके लिए आप लेबर सप्लाई भी कर सकते हैं या फिर मैन पावर सप्लाई भी कर सकते हैं। सोलर बिजनेस, सोलर पावर का, क्योंकि वो लोग भी चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी बढ़े और जो ऑयल फायर्ड, नॉर्मली वहाँ पे ऑयल फायर्ड पावर प्लांट्स रहते हैं, जो कि एनर्जी की बात करें अगर हम, जो बिजली बनती है, पावर बनती है, जो लाइट बिजली बनती है, तो normally coal based power plant ना हो के वहाँ पर इंडिया में तो coal based power plant USA और ये साउथ साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, ये सब कंट्री में कोल ज़्यादा है, चाइना में कोल ज़्यादा है, इन सब कंट्रीज़ में कोल बेस्ड पावर प्लांट रहते हैं। लेकिन जो गल्फ कंट्री वहाँ पे ऑयल ज़्यादा, ऑयल और गैस ज़्यादा रिसोर्सेज रहते हैं, तो वहाँ पे ऑयल फायर्ड पावर प्लांट्स रहते हैं, जो कि फ्रंट फायर्ड और टेंजेंशियल फायर्ड। मैं इतना डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ, बेसिकली मेरा पावर प्लांट का ही एक्सपीरियंस है। I am the mechanical engineer and you can say the power engineer. M B A किया और वो सब किया, वो सब तो फिर आगे बहुत ज़्यादा डिटेल हो जाएगा। तो बेसिकली ऑयल फायर्ड वहाँ पे पावर प्लांट रहते हैं, तो वो भी ज़्यादा से ज़्यादा सोचते हैं, क्योंकि जितना भी जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है उनको कम करके रिन्यूएबल एनर्जी पे सब लोग जा रहे हैं। जैसे हिंदुस्तान भी रिन्यूएबल एनर्जी पे जा रहा है, तो सोलर एनर्जी यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। अगर आपके पास में सोलर पावर का कोई भी एक्सपीरियंस है, आप सोलर पैनल लगा सकते हैं या सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं या फिर सोलर पैनल की आप ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर किसी तरीके से भी कुछ भी किसी भी बिजनेस में आप इन्वॉल्व हो जाते हैं सोलर का, तो यहाँ पे भी इंडिया में भी अच्छा पैसा बना सकते हैं और आप saudi arabia में भी अच्छा पैसा बना सकते हैं। एजुकेशनल बिजनेस आप कर सकते हैं, जो कि ट्रेनिंग कंसल्टेंसी ट्रेनिंग होती है, उसके लिए हम भी बता दें कि हमारा ट्रेनिंग भी होता है, ऑनलाइन ट्रेनिंग भी होता है, ऑफलाइन ट्रेनिंग भी होता है। ऑफलाइन दिल्ली में होता है, दिल्ली मयूर विहार फेज वन, और ऑफलाइन ऑनलाइन होता है जूम पे इवनिंग फाइव टू सिक्स, शाम को पाँच बजे से छः बजे। जो बिजनेसमैन जो बिजी रहते हैं, जिनके पास टाइम नहीं, जो दिल्ली नहीं आ सकते, वो ऑनलाइन ट्रेनिंग ले सकते हैं evening five to six as per your suitable time रखा गया है। तो बेसिकली उसमें सिखाते हैं कि आप बायर कैसे फाइंड करते हैं, बायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं, उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं, पेमेंट टर्म क्या होता है, इनको टर्म क्या होता है, मेनली सेफ पेमेंट टर्म क्या है, किस तरीके से बायर से बात होती है, बायर से इफेक्टिवली कैसे आप कम्युनिकेट करते हैं, बायर को कैसे कन्विंस करते हैं, कोई बायर मेरा कस्टमर कैसे बनेगा, कोई बायर मेरा रिपीट कस्टमर कैसे बनेगा। अगर आपके पास में रिपीट ऑर्डर आ रहा है, इसका मतलब आप सक्सेसफुल एक्सपोर्टर बन गए हैं, तो वही सब सिखाया जाता है। हैंड होल्डिंग सपोर्ट आपको मिल जाता है और क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन लगती है वो सब आपको सिखाया जाता है। आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं as well as offline join कर सकते हैं। अभी इस मंथ का शेड्यूल है ऑनलाइन का ट्वेल्थ सितंबर से नेक्स्ट मंथ का ट्वेल्थ सितंबर से नाइनटीन सितंबर, ऑफलाइन का शेड्यूल है ट्वेंटी सिक्स से थर्टी सितंबर, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो बेसिकली ट्रेनिंग आप वहां दे सकते हैं, आप हेल्थ केयर सर्विसेज आप दे सकते हैं, food business अगर प्रोसेस food business में आपका एक्सपीरियंस है तो वो आप एक्सप्लोर कर सकते हैं वहां पे।
Recruitment of competent professionals, तो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे इंडियंस भी काम करने जाते हैं, जॉब करने जाते हैं। वो आप टेक्निकल रिसर्च में आगे भी आप देखेंगे तो बेसिकली आप ऐसी भी कंपनी ओपन कर सकते हैं, रिक्रूटमेंट कंपनी ओपन कर सकते हैं जो कि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, इन सब कंट्रीज से आप, आ, मैन पावर हायर करके आप, आ, saudi arabia में, आ, भेज सकते हैं और आप उस तरीके के मैन पावर सप्लाई भी बन सकते हैं, यानी जिसको रिक्रूटमेंट फर्म भी बोला जाता है। कॉम्पिटेंट प्रोफेशनल की वहाँ पर बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती है, बहुत कमी भी रहती है। हुक्का बार, जो हुक्का पीने वाला हुक्का रहता है, तो बेसिकली हुक्का बार भी वहाँ पे बिजनेस अच्छा चलता है। स्क्रैप डीलर आप बन सकते हैं, वहाँ पे स्क्रैप, अ, इकट्ठा करके स्क्रैप लेके आप उसको इंडिया भेज सकते हैं, पाकिस्तान भेज सकते हैं, आप आसपास की कंट्री में भेज सकते हैं जहाँ पे स्क्रैप को इंपोर्ट किया जाता है। आप, अ, वाटर वेस्ट मैनेजमेंट आप कर सकते हैं, वाटर का वाटर प्यूरीफायर आप लगा सकते हैं, वाटर का, अ, जो भी जिस टाइप की, क्योंकि पानी की वहाँ पे कमी है, जैसे दुबई वगैरह में भी पानी की कमी, यहाँ से इंडिया से export भी होता है, तो वहाँ पे आप रह के वाटर इंडिया से इंपोर्ट भी कर सकते हैं, या फिर वहाँ पे आप वाटर प्यूरिफिकेशन या आर ओ वाटर का भी आप काम कर सकते हैं। Paper cups and paper plates, ये डिस्पोजल आइटम्स जो है उसका भी आप मैन्युफैक्चरिंग कर सकते हैं, या फिर आप उसको हिंदुस्तान से export भी कर सकते हैं। आ, म, अगर मैं बात करूं, आ, न, आ, म, होम कुकिंग की, तो बेसिकली वहाँ पे बहुत सारे इंडियन रहते हैं, बहुत अलग अलग कंट्री से भी लोग रहते हैं, तो वहाँ पे खाने पीने की थोड़ी सी प्रॉब्लम जरूर आती है। जो नॉनवेज नहीं खाते हैं, जो कि, आ, वेजिटेरियन खाते हैं, तो वेजिटेरियन का थोड़ा दिक्कत रहता है, तो वेजिटेरियन लोगों के लिए आप घर से खाना बना के उनको दे सकते हैं। टिफिन सिस्टम का वहाँ पे बहुत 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 ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहता है। अगर आप, अ, टिफिन सिस्टम में एक्सपीरियंस है, आप खाना खिला सकते हैं लोगों उन लोगों को, उतना एक्सपीरियंस आपका है, तो आप इसमें अच्छा पैसा बना सकते हैं। अगर मैं टेक्निकल रिसर्च की बात करूं कि Aglobalexport की टेक्निकल रिसर्च क्या बोलती है saudi arabia के बारे में, तो बेसिकली वहां पे इकोनॉमी की बात आती है सबसे पहले, तो इकोनॉमी यहां पे बहुत जबरदस्त देखने को मिल रही है। 1.08 ट्रिलियन यूएस डॉलर, मिलियन की बात नहीं हो रही है, बिलियन की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे ट्रिलियन की बात हो रही है। 1.08 ट्रिलियन यूएस डॉलर का इकोनॉमी है saudi arabia का। अगर मैं पॉपुलेशन की बात करूं तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा नहीं है, ओनली 3.59 करोड़। अभी 2022 का जो लेटेस्ट डाटा है टू, अ, 3.59 करोड़ ही, और जिसमें इंडियन 14% है, 14% जितने भी वहां पर टोटल पॉपुलेशन है उसका 14% हम लोग हैं। तो बेसिकली कितने हैं क्वांटिटी में बताएं तो जो, जो रफली डाटा आता है 40 lakh Indians are living in, uh, the Saudi Arabia legally, जो कि एम्बेसी का डाटा है। तो उसमें से कुछ लोग जॉब कर रहे हैं, कुछ लोग बिजनेस कर रहे हैं, मैक्सिमम लोग बिजनेस कर रहे हैं और कुछ लोग जॉब भी कर रहे हैं। मेरा भी फ्रेंड, अब बेसिकली मैं, अ, मैकेनिकल इंजीनियर, तो मेरा भी एक, अ, फ्रेंड बैचमेट जो मैकेनिकल इंजीनियर है वो भी वहां पे पावर प्लांट में काम करता है, जॉब कर रहा है सिंस लास्ट 10 ईयर वहीं पर है। तो <coughs> बेसिकली वो 700 मेगावाट का उसका पावर प्लांट है जिसमें वो काम कर रहा है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं पर कैपिटा इनकम की, पर कैपिटा इनकम भी यहाँ पे जबरदस्त निकल के आ रही है, 28,759 यूएस डॉलर हर एक कोई जो, अ, सिटीजन है जो कि वहां रह रहा है saudi arabia, वो 28,759 यूएस डॉलर पर ईयर कमा रहा है ऑन एन एवरेज। अगर मैं बात करूं, अ, न, टोटल export की, तो टोटल export बिलियन डॉलर का टोटल export कर रहा है। Saudi Arabia टोटल इंपोर्ट कितना कर रहा है, 144 बिलियन डॉलर का टोटल इंपोर्ट कर रहा है, यानी इंपोर्ट कम कर रहा है और export ज्यादा कर रहा है। तो जो कंट्री export ज्यादा करेगी, इंपोर्ट कम करेगी, वो export सरप्लस कंपनी कंट्री कहलाएगी और उसका इकोनॉमी, उसकी जो करेंसी वो हमेशा ऊपर होती जाएगी। इसलिए मेरा हाथ जोड़ के नम्र निवेदन है हमारे हिंदुस्तानी भाई बहनों से, आप ज्यादा से ज्यादा हिंदुस्तान से export भी ज्यादा करें। लैंग्वेज की बात करें तो अरबिक लैंग्वेज, हिंदी भी चलती है और इंग्लिश भी चलती है। अगर करेंसी की बात करें सऊदी रियाल चलता है जो कि 21.26 इंडियन रुपीस के बराबर है। अगर मैं बात करूं लीगल एंटिटी की तो टोटल फाइव टाइप की कंपनी कंपनी वहां पे बनाई जाती है, जिसमें सबसे पहले पायदान पे आता है जॉइंट लायबिलिटी कंपनी, जो कि एक जनरल पार्टनरशिप कंपनी रहती है, जिसमें लायबिलिटी आपकी लिमिटेड नहीं रहती, यानी अनलिमिटेड लायबिलिटी रहती है और मिनिमम दो डायरेक्टर आपको यहां चाहिए रहते हैं। सेकंड टाइप की कंपनी की बात करें तो लिमिटेड पार्टनरशिप कंपनी, जिसमें कि नाम से पता चलता है कि वहां पे पार्टनरशिप लिमिटेड है और मिनिमम दो डायरेक्टर वहीं पे वहां पे भी आपको चाहिए। थर्ड टाइप की कंपनी की बात करें तो जॉइंट वेंचर आती है, जो कि जिसमें भी मिनिमम दो डायरेक्टर आपको चाहिए और यहां पे लायबिलिटी आपको अनलिमिटेड मिलती है। थर्ड नंबर, फोर्थ नंबर की बात करें तो जेसी आती है, यानी जॉइंट स्टॉक कंपनी, जिसमें मिनिमम तीन डायरेक्टर चाहिए और मैक्सिमम 11 डायरेक्टर हो सकते हैं, जिसमें आप अपने जो और सबकी डायरेक्टर की लायबिलिटी जो है लिमिटेड रहती है, उनको प्रोटेक्शन दिया जाता है। और बेसिकली जो डायरेक्टर्स रहते हैं जो अपने शेयर्स को, अपनी कंपनी के शेयर को वहाँ के एक्सचेंज में, जैसे इंडियन एक्सचेंज रहता है, वहाँ के Saudi Arabia स्टॉक एक्सचेंज, उसमें आप अपनी कंपनी के शेयर्स लिस्ट कर सकते हैं, जिससे कि पब्लिक वहाँ के आपके शेयर खरीद के आपको इन्वेस्टमेंट दे सकती है। और अगर मैं बात करूँ फिफ्थ टाइप की कंपनी तो एलएलसी आती है, यानी लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी, जो कि सबसे ज़्यादा फेमस है, सबसे ज़्यादा सभी लोग एलएलसी की तरफ ही जाते हैं, जिसमें लायबिलिटी आपकी लिमिटेड होती है और मिनिमम पार्टनर्स दो चाहिए रहते हैं। अगर मैं बिजनेस वीजा की बात करें कि यानी बिजनेस वीजा लेना कितना आसान है, तो बेसिकली दोनों टाइप का बिजनेस वीजा वहां पे मिलता है, यानी सिंगल एंट्री भी मिलती है और मल्टीपल एंट्री भी मिलती है। सिंगल एंट्री आपको 90 डेज के लिए मिलती है, यानी तीन महीने के लिए, और मल्टीपल एंट्री आपको सिक्स टू ट्वेल्व मंथ यानी एक साल के लिए आपको मिल जाती है। तो बेसिकली नॉर्मल डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, सिक्स मंथ वैलिडिटी वाला ओरिजिनल पासपोर्ट आपको चाहिए, तीन मंथ की बैंक गारंटी आपको चाहिए, सॉरी बैंक गारंटी बोल रहा हूँ, बैंक स्टेटमेंट चाहिए to show your financial status. आपको एक लेटर हेड पे इनविटेशन चाहिए, जिस कंपनी के साथ में आप मीटिंग करने जा रहे हैं उनके लेटर हेड पे आपको इनविटेशन चाहिए, और वीजा एप्लीकेशन फॉर्म आपको दे देना है और आपके दो फोटोग्राफ आपको लगेंगे। इतना आसान है बिजनेस वीजा लेना और आपको बिजनेस वीजा आसानी से मिल जाता है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर एक उस हिंदुस्तानी को शेयर कीजिए जो कि बिजनेस ओपन करना चाहता है Saudi Arabia में। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। आप हमेशा उसमें कमेंट बॉक्स में हमें जरूर लिखिए। हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और हिंदुस्तान का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's do export together. Thank you, thank you very much.